दोस्तों, बहुत से किसान भाई, बहुत से मित्रगण जो हमारे मछली पालन का व्यवसाय करते हैं, उनको मैक्सिमम ये क्वेश्चन उनके दिमाग में रहता है कि हम कोई भी जो बिजनेस कर रहे हैं, चाहे Fish Farming कर रहे हों, चाहे Agriculture कर रहे हों, उसमें हम कैसे ज़्यादा से ज़्यादा प्रॉफिट कमा सकें, क्योंकि कोई भी बिजनेस करता है मैक्सिमम प्रॉफिट कमाने के लिए। दोस्तों नमस्कार, मैं प्रवीण Prakritik Gaon चैनल से आप सभी का स्वागत करता हूं। आपको मैं आज बताने वाला हूं कि अगर आप Fish Farming का व्यवसाय कर रहे हैं तो उसमें कुछ ऐसे तरीकों को अपना करके जिससे हम अपने प्रॉफिट को डबल कर सकते हैं। तो वो क्या है, बिना समय गंवाए हम आपको एक एक पॉइंट करके बताते हैं। बहुत गौर से सुनिएगा और वीडियो को लास्ट तक देखिएगा। देखिए, सबसे पहली चीज़, अगर आपको डबल पैसा कमाना है तो आपको सबसे पहली चीज़ आपके दिमाग में डबल इन्वेस्ट भी करना होगा, क्योंकि मोटा मोटी किसी भी बिजनेस का रूल है कि अगर आपको ज़्यादा पैसा कमाना है तो ज़्यादा पैसा भी इन्वेस्ट करना पड़ेगा। तो इसके लिए आपको क्या करना पड़ेगा, जैसे मछली पालन में दो कैटेगरी होती है। सबसे पहले आप अपने मार्केट में जाइए और मार्केट में जा कर के देखिए कि आपकी मछली कितने ग्राम की सेल होती है, मतलब आपके मार्केटिंग साइज क्या है आपके जो है लोकल मार्केट में मछली का। अगर 600 ग्राम है, 700 ग्राम है या फिर 1 किलो है। दोस्तों, जितने भी लोग डबल प्रॉफिट कमाते हैं वो तरीका क्या अपनाते हैं, अगर आपके पास नर्सरी तालाब है, ठीक है, अगर आप 5 एकड़ से 4-5 एकड़ से ज़्यादा अगर की Farming कर रहे हैं तो आपके लिए नर्सरी तालाब बेस्ट माना जाता है। आप रहेगा तभी आप पैसे अच्छे से कमा सकते हैं। अगर उससे नीचे Farming है तो आप अपने नर्सरी तालाब में ज़मीन को वेस्ट मत करिए। आप क्या करिए, ऐसे ही डायरेक्ट मछली का पालन करिए और हो सके तो मछली के बच्चों का भी आप व्यवसाय करिए अगर आपके पास कम ज़मीन है तो। तो जितने भी लोग डबल प्रॉफिट कमाते हैं उनके पास नर्सरी तालाब रहता है। वो क्या करते हैं कि एक एक साल में 2 कल्चर 3 कल्चर निकालते हैं। अब आप कहेंगे सर ऐसे कैसे हो सकता है। सपोज करिए हम पंगास की बात करते हैं। अगर कोई भी किसान भाई अपने तालाब में पंगास का मार्च के महीने तक, मतलब फरवरी के लास्ट तक अगर 100 से 150 ग्राम का अगर बच्चा तैयार करके रखा है, बहुत से लोग हैं जो 200-250 ग्राम के भी बच्चे तैयार करके रखते हैं, और उसको अगर हम बड़े तालाब में डाल दें तो सोचिए कि आप 2 से 2.5 महीने में वो एक कल्चर पूरा कर लेगा। तो इस तरह से अगर आपको डबल प्रॉफिट कमाना है तो आप अपने को नर्सरी तालाब में बच्चों को ऑलरेडी जो है प्री तैयार करके रखना पड़ेगा, ताकि जैसे ही हमारा समय आए हम उन बच्चों को डाल दें अपने तालाब में, ठीक है। इस तरह से आप जो है, अगर अब मैं प्यासी की बात किया तो आप जो है ज़्यादा से ज़्यादा आप कल्चर निकाल सकते हैं। दूसरी चीज़, अगर आप वही आईएमसी के केस में देखें तो वही आईएमसी के केस में अगर आप 200 से 250 ग्राम के बच्चे अगर आपके नर्सरी तालाब में तैयार करके रखते हैं तो आप जो है अच्छे से आप जो है साल भर में अगर आपके पास मार्केट की साइज़ है 700 ग्राम 800 ग्राम तो आप 2 कल्चर निकाल सकते हैं दोस्तों।
लेकिन आपको ये भी ध्यान देना है कि जो आप नर्सरी तालाब में बच्चों को तैयार कर रहे हैं उनमें भी आपको पैसा खर्च करना होगा, और जो आप मेन तालाब में बच्चों को पाल रहे हैं उनमें भी, तो आपका जो है बजट ज़्यादा लगेगा अगर आप इस तरह का पालन करते हैं। लेकिन वही कहते हैं कि higher risk higher budget and higher profit. तो इस तरह से दूसरी चीज़, जो लोग डबल पैसा कमाते हैं वो क्या करते हैं, वो मोनोकल्चर ना करके पॉलीकल्चर करते हैं। मतलब जैसे एक तालाब है, उसमें लोग जो है एक से अन्य कई प्रजातियों की मछलियों को डालते हैं। उसमें क्या होता है कि एक साथ उनकी तीन चार प्रजातियों की मछलियाँ जो है तैयार होती हैं। अगर आप मोनोकल्चर कर रहे हैं, बहुत से लोग किसान भाई जो लोग नॉर्मल लोग जो होते हैं मोनोकल्चर करते हैं, और जो डबल प्रॉफिट कमाते हैं वो एक साथ कई मछलियों का पालन करते हैं। जैसे उन्होंने पंगास में थोड़ी आईएमसी को छोड़ दिया, हाँ, ऐसे ऐसे कर करके मल्टीपल मतलब एक से ज़्यादा मछली का पालन एक ही तालाब में करते हैं, तो इससे करके वो ज़्यादा प्रॉफिट कमा सकते हैं। दूसरी चीज़, जो भी लोग डबल प्रॉफिट कमाते हैं उनको एक पॉइंट का और ध्यान रखना होता है, मछली की कैसे जल्दी से जल्दी हमारी बढ़वार हो सके उसके लिए वो वर्क करते हैं। जैसे समय समय पर जाल चलवाना, ठीक है, उन्होंने एरिएटर लगा रखा है। तो इस तरीके से कुछ लोग क्या करते हैं, अपने तालाब में बतख पाल देते हैं, कुछ बतख रख देते हैं, दो चार बतख, ऐसे बतख जो वेजिटेरियन होते हैं, नॉन वेजिटेरियन नहीं होते, जो मछलियों को खाते हैं वो बतख नहीं, जो वेजिटेरियन होते हैं। कुछ ऐसे बतख हैं हमारे मार्केट में, लोग छोड़ देते हैं, तो जैसे बतख चलते हैं मछलियाँ डरती हैं तो भागती हैं, उससे बढ़वार ज़्यादा होती है। तो ये सब तरीके वो उनकी ग्रोथ पर ध्यान देते हैं कि कैसे जल्दी से जल्दी जो है हम हाईएस्ट हाईएस्ट जो है ग्रोथ प्राप्त कर सकें। और दोस्तों अगली चीज़ कि जब भी आप मछली पालन कर रहे हो, अगर आपको अच्छा मुनाफा कमाना हो, आप वाटर एक्सचेंज करना मत भूलिएगा। अगर आप निरंतर पानी बदलते रहेंगे तो बहुत कम बीमारियां आने का चांस है। और नर्सरी तालाब के साथ पालन करिए, आपका मुनाफा डबल हो। कोई भी कंफ्यूजन है आप हमारे कमेंट बॉक्स में, हमारे व्हाट्सएप नंबर पर आप हमसे पूछ सकते हैं। बहुत बहुत धन्यवाद आप सभी का। अगर आप नए हो तो हमसे जुड़ना मत भूलिए, ताकि हम Farming से रिलेटेड जितनी टिप्स है, मेरी कोशिश रहती है किसान भाइयों आपको सरल भाषा में समझाया जाए। बहुत बहुत धन्यवाद। जय हिंद।